आज हम उन स्टूडेंट से बात करने आए हैं जो आर्मी की तैयारी काफ़ी सालों से कर रहे थे। उनका कहना है चार साल तो क्या चार दिन के लिए भी वो देश सेवा के लिए तैयार हैं, लेकिन इन चार साल के बाद उनके भविष्य का क्या होगा, ये एक बहुत बड़ा सवाल है जो हमारे चैनल के माध्यम से ये स्टूडेंट अब सरकार तक पहुंचाना चाहते हैं और शांति प्रिय तरीके से इस सवाल का जवाब चाहते हैं।
मुझे आर्मी की तैयारी करते हुए चार साल हो गए और मैं दोनों टाइम सुबह में और शाम में दोनों टाइम प्रैक्टिस करता हूँ। दो दो घंटे दोनों टाइम में आर्मी की तैयारी के लिए देता हूँ। मुझे काफ़ी टाइम हो गया मेहनत करते हुए और इसी उम्मीद में कि भर्ती आएगी भर्ती आएगी और भर्ती को आए हुए चार साल हो गए और आई भी तो चार साल के लिए। इसमें हम क्या करेंगे? युवा परेशान हो गए हैं तैयारी करते करते, सारे मतलब घुटनों का ग्रीस ख़त्म हो गया इन्हें तैयारी करते हुए, डेली पसीने में भीगते हुए आते हैं। इतना ये मतलब सांसद उंसद हैं, जितना ये पानी नहीं पीते इतना तो हम लोग पसीना बहाते हैं और फिर भी हमारी ना पेंशन है ना कोई मतलब हमारे लिए सुविधा है और सैलरी भी दे रही है सरकार तो बीस हज़ार, इसमें क्या होगा? ना घर का खर्च चलेगा ना हमारा खर्च चलेगा। आने वाले टाइम में हमारा क्या होगा? ना ही हमारी भविष्य की कोई चिंता करती है सरकार ये।
भैया, कितने युवा आपके आंकड़ों के हिसाब से कितने युवा आर्मी की ट्रेनिंग लेते हैं या तैयारी करते हैं और वैकेंसी को लेकर आपके मन में क्या सवाल है?
विश्व के अंदर भारत ही एक ऐसा देश है जहाँ दस हज़ार वैकेंसियों के लिए लाखों युवा लाइन युवा लाइन में लगते हैं। कह मतलब हमें इस, मतलब इसे इस तरह भी कह सकते हैं कि मौत के लिए भी यहाँ युवा लाइन में लगते हैं। उसके बाद भी ये सरकार मतलब चार साल से आर्मी की भर्तियाँ नहीं दे रही। उसके बाद दी भी वो तो चबो भी चार साल की टी ओ डी के रूप में। मतलब कहने का मतलब यह है कि हर मतलब इस देश की जो रीढ़ की हड्डी वो फौज है। अगर आप उस रीढ़ की हड्डी को ही तोड़ देंगे तो देश की जो सुरक्षा है वो कमज़ोर होती जाएगी और आगे आने वाले भविष्य में हमें बहुत सारा नुकसान उठाना पड़ सकता है।
बाराबंकी के कुछ स्टूडेंट जो आर्मी की तैयारी कर रहे थे, अग्निपथ योजना को उन लोगों ने सकारात्मक तरीके से लिया है, तो उस पर आपका क्या विचार है?
जो बाराबंकी के स्टूडेंट हैं जो कह रहे हैं कि हम चार दिन के लिए देश सेवा के लिए मतलब राजी हैं जाने के लिए, या तो मैं समझता हूँ उन लोगों ने कभी ठीक से तैयारी नहीं की और तैयारी करते होते तो वो ये बात नहीं बोलते। या तो मुझे लगता है वो जो है बीजेपी के समर्थक हैं या उनके चमचे हैं, इसलिए वो ऐसा बात बोल रहे हैं। कोई मुझे एक नेता या सांसद विधायक बता दीजिए जिसका बेटा आज तक फौज में गया हो, ठीक है ना। आप एक देश में सैनिक मरने के मरने वाला उसके लिए आप अड़तालीस लाख का पैकेज दे रहे हैं, हम देते हैं अड़तालीस लाख पैकेज, आप अपने बेटे को भेज के देखिए सेना में, ठीक है ना। वो कुछ नहीं, सिर्फ बीजेपी के चमचे हैं जो वो ये बात बोल रहे हैं, बाकी कोई नहीं है, ठीक है ना। वो इसलिए ऐसा समर्थन बोल कर रहे हैं।
इस वक्त कुछ स्टूडेंट के मन में आरक्षण को लेके कुछ सवाल हैं, आप आरक्षण को लेके क्या कहना चाहते हैं?
आरक्षण को लेकर मैं यही कहना चाहता हूँ, जैसे अग्निपथ योजना है, इसमें चार साल के बाद आप व्यक्ति को रिटायर कर देंगे, ठीक है। उसके चार साल बाद वो व्यक्ति क्या करेगा? उसकी ना तो तुमने नौकरी की व्यवस्था स्थायी की है, ना तो उसकी पेंशन है। अगर कोई नेता विधायक एक दिन के लिए ही बनता है, चाहे सांसद बने विधायक बने, तो आप उसको ज़िंदगी भर ताउम्र पेंशन देते हैं, ठीक है ना, उसकी सारी सुविधाएँ होती हैं, लेकिन हमारे लिए कुछ नहीं है। एक जवान के लिए जो देश में गोली खाता है बॉर्डर पे जाके, उसके लिए आप क्या कर रहे हैं? कुछ नहीं कर रहे हैं।
जो स्टूडेंट ने सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाया उनके लिए आपका हमारे कैमरे के माध्यम से क्या मैसेज है और ख़ास तौर पर सरकार के लिए आपका क्या मैसेज है?
जिन स्टूडेंट्स ने बिहार में या मतलब पूरे यूपी में और देश के अंदर जो भी बवाल किया है, जो भी मतलब सरकारी संपत्ति को जलाया, जो भी सरकारी नुकसान किया है, वो उन्होंने बहुत गलत किया। अगर जान हम जानते हैं कि आपने हमने मेहनत की है, सब लोगों ने मेहनत की है, तो सरकार ने जो जो फैसला लिया उससे आपके सपने टूटे हैं, आपके परिवार वालों के सपने टूटे हैं, वो बात ठीक है, लेकिन आप आराम पूर्वक शांति बनाए रखते हुए प्रदर्शन करें, सरकार से अपनी मांग का मांग के लिए रखें, सरकार आपकी बात ज़रूर सुनेगी। और सरकार को भी सरकार को भी मतलब बच्चों के भविष्य के उज्जवल भविष्य के लिए द्वारा फैसला मतलब उस फैसले पर विचार करना चाहिए, उनके फैस उन, उनके भविष्य के लिए बढ़िया स्कीम लानी चाहिए दोबारा विचार करके, ऐसा ना हो कि उनके भविष्य आगे चलकर उनका भविष्य बेकार हो, जिससे कि उनके भविष्य पर आँच आए, उनके परिवार वालों पर आँच आए।
सरकारी संपत्ति नुकसान।
Khabar Lahariya, आपकी खबर, आपकी भाषा।